हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आप ही के यूट्यूब चैनल में। मेरे सभी मित्र मस्त और स्वस्थ होंगे। इसी उम्मीद और आशा के साथ में आज की वीडियो की शुरुआत कर रही हूँ फ्रेंड्स। आज मैं अपने बैगन के पौधे आपसे शेयर करूँगी फ्रेंड्स। देखिए कितने बड़े बड़े हो गए हैं ये बैगन के पौधे मेरे। कुछ समय पहले ही मैंने इनको जो है रिपोर्ट किया था और देखिए काफ़ी अच्छी ग्रोथ हो गई है इनकी। दरअसल पहले एक ही पॉट में लगे हुए थे तीन से चार पौधे जिनकी ग्रोथ नहीं हो पा रही थी। तो कुछ समय पहले 10 से 15 दिन पहले ही मैंने जो है या एक महीने पहले के करीबन मैंने पौधों को जो है अलग अलग सेपरेट किया है और सेपरेट करने के बाद जो है ग्रोथ काफ़ी अच्छी हो गई है। पौधे काफ़ी अच्छी ग्रोथ में आ गए हैं और एक हफ़्ता पहले मैंने इनकी थोड़ी सी गुड़ाई भी कर दी थी। हालाँकि इनको किसी प्रकार की कोई भी खाद अभी मैंने नहीं दी थी, सिर्फ़ गुड़ाई कर दी थी। गुड़ाई के बाद भी काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट रहा, पौधे काफ़ी अच्छी ग्रोथ में आ गए हैं। देखिए कितने सारे इस बार मैंने बैगन के पौधे लगाए हैं, वो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। ये बेकार की बाल्टी है दोस्तों, देखिए इसमें मैंने दो पौधे लगा दिए हैं बैगन के। और ये मैंने देखिए बीज के लिए छोड़ दिया था, ये था मूली। और मूली को मैंने जो है बीज के लिए छोड़ दिया था तो आप जो फलियाँ देख रहे हैं, ये ब्राउन ब्राउन हो गई हैं। इनमें जो है मूली के बीज तैयार हो गए हैं तो एक दो आ, कल या परसों में मैं इन बीजों को हार्वेस्ट कर लूँगी दोस्तों अगले सीज़न के लिए। तो ये देखिए ये बैंगन का पौधा दो बैंगन के पौधे इसमें लगाए हैं मैंने। एक ये पॉट है इसमें भी मैंने एक पौधा बैंगन का इसमें लगाया है दोस्तों। एक बैंगन का पौधा इसमें मैंने ये लगाया है एक पौधा मैंने यहाँ पर ये लगाया है। एक पौधा मैंने देखिए पीछे लगाया है जिसमें फ्लावर भी आने लगा है दोस्तों। और ये देखिए ये टमाटर है दोस्तों, मैंने जो है थोड़ी सी प्रूनिंग वगैरह भी कर दी थी। तो ये देखिए लाल जो है टमाटर हो गया है। एक ये कुछ समय पहले बेकार का मेरा ग्रो बैग है दोस्तों तो इसको एक बैगन के पौधे को मैंने इसमें रिपोर्ट किया है। एक मैंने ये रिपोर्ट किया है दोस्तों, ये वाला देख रहे हैं आप, ये भी बैगन का पौधा है। ये मेरा मिर्ची का पौधा है, इसको भी मैंने अभी कुछ समय पहले ही रिपोर्ट किया है, देखिए। और एक ये वेस्ट मटेरियल के लगा, ऊपर लगा हुआ मेरा मिर्ची का पौधा है दोस्तों, जिसमें देखिए मिर्ची भी आनी शुरू हो गई है, बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में मुझे। ये देखिए, ये मैं आपको दिखा पाऊँ, ये देखिए, ये बेकार के कंटेनर में मिर्ची लगनी शुरू हो गई हैं, फ्लावर बहुत ही अच्छे से इसमें आ रहे हैं। यहाँ पर भी देखिए वेस्ट के कंटेनर में मेरा ये मिर्ची का पौधा लगा हुआ है। एक के बेकार के कंटेनर में देखिए दोस्तों मैंने ये भी बैगन का पौधा लगाया है। जो हमारे घर में जब जिम वगैरह जाते हैं तो एक प्रकार के प्रोटीन के डब्बे आते हैं, तो ये वही डब्बा है और इसमें भी मैंने लगाया है ये बैगन का पौधा। और देखिए इसमें फ्लावर भी आने लगे हैं। तो देखिए कितने, एक दो तीन चार पाँच छः सात, आठ, नौ, दस। दस पौधे मेरे बैगन के यहाँ पर लगे हुए हैं। इस वाले पोर्शन में दस पौधे मेरे बैगन के लगे हुए हैं और चार पौधे मेरे मिर्ची के हैं। एक ये पौधा है, एक ये पौधा है, एक ये पौधा है और एक ये छोटा सा पौधा है। इसकी अभी मैंने प्रूनिंग वगैरह कर दी थी दोस्तों। तो देखिए ये दोबारा से इसकी न्यू ग्रोथ स्टार्ट हो गई है। और भी मैं आपको अपने बैगन के पौधे दिखाऊं। और दो पौधे मैंने ये अभी रिपोर्ट करे हैं दोस्तों। ये देखिए बेकार का आटे का ग्रो बैग है, ये आया हुआ था घर पे अभी आटे का ग्रो बैग। तो इसमें देखिए दो पौधे मैंने इसमें लगाए हैं। और ये देखिए, और दो पौधे मेरे बैगन के इसमें लगे हुए हैं। देखिए, और इसमें फ्लावरिंग होनी शुरू हो गई है, काफ़ी अच्छी कलियां इनमें देखिए फूल आने शुरू हो रहे हैं। देखिए दोस्तों, ये पहले का मेरा बैगन का पौधा है। और एक ये है, ये तो आपने कई बार मैंने आपसे शेयर किया है, टूटी हुई बाल्टी में लगा हुआ है। और ये देखिए दोस्तों, इसमें भी बैंगन भी आना शुरू हो गया है। और यहाँ पर ये दो पौधे मैंने यहाँ पर ये रिपोर्ट करे हैं दोस्तों बैंगन के, तो ये भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ में आ गए हैं। यहाँ पर भी दो पौधे मेरे इसमें लगे हुए हैं बैंगन के। और एक ये टूटी हुई बाल्टी थी, इसमें लगे हैं मेरे तीन पौधे बैंगन के। ये देखिए, जिनमें फ्लावर हो रहे हैं, इनकी भी मैंने प्रूनिंग वगैरह कर दी थी दोस्तों। और जो पुराने पत्ते थे वगैरह सब क्लीन कर दिया था मैंने पेड़ पूरा अपना प्लांट। और उसके बाद जो है न्यू ग्रोथ स्टार्ट हो गई है। इस तरीके से जो है पत्तियां अगर पीली हो जाएं या सूखने लगे तो आप उनको निकाल दीजिए। और देखिए फ्लावरिंग हो रही है। और दो पौधे मेरे यहाँ पर भी हैं, इनकी भी मैंने देखिए हार्ड प्रूनिंग कर दी थी दोस्तों। और यहाँ पे भी एक छुटको सा बैगन ये लगा हुआ है, ये देखिए। तो जब मैंने इनकी प्रूनिंग कर दी तो उसके बाद जो है जो न्यू न्यू इनकी ब्रांचेज आ रही हैं दोस्तों, वो बहुत अच्छी आ रही हैं। तो मैं इसकी जो है प्रूनिंग करी है। और ये इस तरीके से अगर पत्ते सूख जाएं तो उनको आप निकालते रहिए। ये देखिए, ये और मैं अभी जो है इस वाले प्लांट की भी प्रूनिंग अच्छे से कर दूंगी। हालांकि इसमें फ्लावर आ रहे हैं तो इसलिए अभी मेरा मन नहीं हो रहा है। तो इस तरीके से ये जो है सूखे पत्ते जब हो जाएं तो इनको आप बीच-बीच में निकालते रहिए। ये देखिए, और अभी मैंने इनको कोई भी खाद वगैरह दोस्तों अभी नहीं दी है और बहुत जल्द मैं इनको खाद वगैरह भी देने लगूंगी। तो देखिए इस बार मेरे पास बैंगन के काफ़ी पौधे हो गए हैं दोस्तों, काफ़ी पौधे हैं। और यहाँ पर ये देखिए, ये हरा धनिया, ये हरा धनिया आप देख रहे हैं, ये देखिए यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है। तो ये हैं मेरे बैंगन के पौधे दोस्तों। तो I hope आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। आज मैंने आपसे शेयर किए अपने बैगन के पौधे। Bye friends, happy gardening, thank you.